हम बात कर रहे हैं गोल्डेम इंटरनेशनल की अगर आज की दिन की बात करें तो इस टॉक में अच्छी तेजी देखने के लिए मिले हमको 3% के उपर का अफसाइट हमको देखने के लिए मिला है 3% के आफसाइट के साथ इस टॉक ने क्लोजिंग दिखाई है इससे पहले वीडियो में हमने डिसकस किया था कि 156 के लेवल पर इस्टॉक सपोर्ट लेकर बॉंस बैक हुआ यहां से गोल्डेम का जो खेल है वो पलटे नजर आ सकता है यहां से अप ट्रेंड गोल्डेम डिका सकता है ऐसा डिसकस अपना पिछली ही वीडियो में हुआ था ह हमने देखा बॉंस बैक के बाद अप लगा था हमको हाया रहा है यहां पैटन देखने के लिए मिर रहा है यहां हाया रहा है पैटन के साथ इस्टॉक जो हमको री को री दिखाता नजर आ रहा है पहले क्या था पहले गिरावट में था हमको लो और लो पैटन देखने के ल 172 तक का थार्गेट को हम डिसकस कर चुके थे हम देख सकते हैं उसी के आसपास से चोटी मोटी गिरावट के साथ इस टॉक ने क्लोजिंग दिखाई है लेकिन अब जो है गोल्डेम का खेल पलट चुका है यहां से आप ट्रेंड गोल्डेम हमको दिखा सकता है गिरावट आत और तगड़ार इंपोर्टन सपोर्ट रहेगा 160 का लेवल तगड़ार इंपोर्टन सपोर्ट रहेगा अब बात करते हैं तार्गेट की तो इमेडियट जो तार्गेट है 172 के बाद जो हमको देखने के लिए मिलेगा 174 का लेवल इसको ब्रेक आट करके स्टॉक हमको इस ब लेकिन अगर इस बांज बैक के साथ इस लेवल को ब्रेक आट कर जाता है तो फिर उसके बाद गोल्डे में यहां से और तेजी दिखा सकता है और अब इंपोर्टल रहेगा अगर वन एटी के लेवल से बड़ा सेलिंग नहीं आता इसके आसपास ही सस्टेन हो जाता है तो फि अगर आप डिमेट अकॉंट ओपन करना जाते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो विडियो एजुकेशन परपस के लिए कोई बाइसेल या होल्ड की सला नहीं है